नमस्कार। आप अपने घर का पता पता होगा आपको, पता है कि नहीं पता है? आपको अपने घर का पता पता है, हमको अपने घर का पता पता है, ठीक है। इसी तरीके से अबाउट IP address हम लोग पढ़ने वाले हैं कि IP address आखिर होता क्या है, हम लोग इंटरनेट का घर का पता कैसे पता करते हैं, इसके बारे में हम लोग जानते हैं। आप लोग घर का पता अपने आप पता है, अगर हमारे घर का आपको पता चल जाए तो आप हमारे घर आसानी से पहुंच सकते हैं। आपके घर का हमें पता चल जाए एड्रेस तो हम क्या कर सकते हैं, आपके घर पहुंच सकते हैं आसानी से। तो दोस्तों मैं बात कर रहा हूं, मैं ratnakar upadhyay, आप देख रहे हैं uniqueonlineguru। चल चले कुछ नया सीखते हैं दोस्तों। देखिए मैं बात कर रहा हूं किसका, IP address का। IP address क्या होता है, सबसे बड़ी बात है IP address का फुल फॉर्म क्या होता है, इसे हम लोग यूज कहां करते हैं, यूज कैसे करते हैं, इन सब की पूरी जानकारी देंगे। कौन सा जनरेशन में कौन सी IP address यूज हो रही है और कहां यूज करना चाहिए, कहां रिस्केबल होता है, कहां प्रॉफिटेबल होता है, ये सारी जानकारी आपको हम देंगे। बस वीडियो के लास्ट तक आप बने रहिए। तो दोस्तों हम बात कर रहे हैं IP address की। IP address का आप नाम सुने होंगे, क्योंकि आप अगर थोड़ा भी जानते हैं कंप्यूटर के बारे में, अगर आप थोड़ा भी कंप्यूटर की नॉलेज रखते हैं तो IP address जरूर जानते होंगे, ये मेरी गारंटी है। और IP address की अगर मैं बात कर रहा हूं तो यह है हमारा इंटरनेट प्रोटोकॉल। अब इंटरनेट आप जानते हैं कि इंटरनेट क्या होता है हमारा, exchange the information one computer to another computer. आपको पता है बहुत अच्छे से क्या करता है हमारा, एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर में हमारे इंफॉर्मेशन को कैसे एक्सचेंज करता है, इस चीज की जानकारी हम लोग रखते हैं। अब प्रोटोकॉल्स क्या होता है, अब प्रोटोकॉल्स की बात करें तो इसको हम लोग सेट ऑफ रूल्स कहते हैं। क्या कहते हैं इसको हम लोग, इसको हम लोग सेट ऑफ रूल्स कहते हैं, सेट ऑफ रूल्स कहते हैं, ठीक है। तो इसको हम लोग सेट ऑफ रूल्स कहते हैं और इसको हम लोग क्या कहते हैं, इंफॉर्मेशन एक्सचेंज। इंफॉर्मेशन एक्सचेंज करता है, ये क्या करता है, इंफॉर्मेशन एक्सचेंज करता है एक जगह से दूसरे जगह, और इसको हम लोग सेट ऑफ रूल्स कहते हैं। मतलब ये हुआ, सीधी सी बात समझिए कि अगर इंटरनेट पे आपको किसी भी फाइल को सेंड करना हुआ, ध्यान से हमारी बात समझिए, किसी भी फाइल को इंटरनेट पे सेंड करना हुआ तो वो पैकेट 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 बंद करके, टीसीपी का नाम आपने सुना होगा, टीसीपी का नाम सुना है ना, ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल। तो ये क्या करता है कि पैकेट्स पैकेट्स में बना के इसको सेंड कर देता है। लेकिन एक्चुअल में अगर मैं किसी को सेंड कर दूं यहां से और उसको अपने घर का पता न मालूम हो, उसको अपने घर का एड्रेस न मालूम हो, तो वो कहां जाएगा?
कहीं नहीं जाएगा। तो प्रॉब्लम उसको होगी कि नहीं होगी? होगी। तो सीधी सी बात हमारे कहने का मतलब ये कि जो हमारा IP address होता है वो आपके घर का पता बताता है, मींस एड्रेस क्लियर करता है, उस पैकेट्स का एड्रेस क्लियर करता है कि उसको कहां एक्चुअल में जाना है। इसमें काफी सारे जो है प्रोटोकॉल्स यूज होते हैं। जैसे कि मान लीजिए हमें कुछ सर्च करना हुआ टेक्स्ट संबंधी, तो क्या कौन सा टेक्स्ट यूज होगा? एचटीटीपी होता है। क्या यूज होता है? एचटीटीपी होगा। कोई फाइल ट्रांसफर करनी है तो जो हमारा प्रोटोकॉल होता है वो हमारा एफटीपी होता है। प्रोटोकॉल की वीडियो हमारी ऑलरेडी पड़ी हुई है, आप अगर देखना चाहते हैं तो जाके देख सकते हैं, ठीक है। तो प-, कुछ प्रोटोकॉल्स होते हैं जो इसके अंदर इसको फॉलो करते हैं। जब हम किसी भी यूआरएल को सर्च करते हैं, किसी भी यूआरएल को जब हम लोग सर्च करते हैं तो क्या होता है, सबसे पहले हमारा प्रोटोकॉल देता है, फिर कॉलम देता है, फिर डबल बैकस्लैश देता है, फिर उसके बाद हमारी वेबसाइट होती है, फिर हमारे पाथ होते हैं। तो यही होता है IP address, जो कि एड्रेस डिफाइन करता है किसी यूआरएल की, किसी भी, अ, डिटेल्स में जो है, अ, IP address जो है डिफाइन करता है। इसमें नेटवर्क लेयर पे भेजते हैं, नेटवर्क लेयर का भी इसमें काम आता है। एक्चुअल में IP address दो वर्जन में आया। कौन से वर्जन में आया? दो वर्जन में हमारा IP address आया। पहला जो आया वो 32 बीट का था। कौन सा? IPv4। ध्यान से हमारी बात समझिए, IPv4, IPv4 हमारा आया, ये 32 बीट का था। कितने बीट का था? 32 बीट का था। ये जो है इसमें हम लोग चार बिलियन, चार बिलियन जो है हम लोग क्या IP address इंक्लूड कर सकते हैं। ओनली, ओनली 4 बिलियन IP address इंक्लूड कर सकते हैं। इससे ज्यादा IP address इसमें हम लोग इंक्लूड नहीं कर सकते। तो अब आप कॉमन सेंस लगाइए कि हर जगह IP address यूज हो रहा है, हो रहा है कि नहीं हो रहा है? हर जगह IP address हमारा यूज हो रहा है, हो रहा है ना। तो अब ये सोचिए कि अगर IP address हमारा हर जगह यूज हो रहा है तो 4 बिलियन तो कब का पूरा हो गया, हो गया कि नहीं हो गया? 4 बिलियन तो कब का पूरा हो गया। तो इसी को देखते हुए हमारा एक और IP address वर्जन क्लियर हुआ, ये फोर्थ वर्जन था, और एक हमारा सिक्स हुआ जिसको हम लोग IPv6 के नाम से 128 बीट का था, इसमें अनलिमिटेड था। क्या था? इसमें अनलिमिटेड था। तो अब आप सोचिए कि इसकी जरूरत तो अभी भी बहुत कम है, लेकिन अभी भी हमारा यूज कौन होता है? IPv4 यूज होता है। कैसे होता है मैं आपको बताता हूं। जैसे कि मान लो आप लोग IP address यूज कर रहे हो, ठीक है, तो आप अपने कंप्यूटर में सर्च कर सकते हो what is my IP, then you can find one nine two dot one six Eight dot two five dot five, इस तरीके से आपका IP address शो करेगा। इसी तरीके से आपका IP address शो करेगा। ये चार पार्ट में शो करता है भाई, चार पार्ट में, ठीक है। और ये चार पार्ट से ही हम लोग डिफाइन कर सकते हैं कि एड्रेस कहां है, कहां जाना है। मैं आपको एक इंटरनल बात बताऊं कि IP address चेंज भी कर सकते हैं हम लोग। अपने सिस्टम का IP address चेंज कर, राउटर हटाइए ना, अपना राउटर हटाइए, दूसरा राउटर लेके आइए, देखिए IP address चेंज हुआ। जब IP address चेंज भी कर सकते हैं और खुद से भी IP address हम लोग चेंज कर सकते हैं। तो IP address चेंज करना तो बड़ी बात नहीं है, लेकिन क्या करते हैं लोग कि क्राइम करने के लिए IP address को चेंज करते हैं। तो दोस्तों ये बहुत बड़ी गलत बात है, बहुत गलत बात है। कोई भी IP address क्राइम करने के लिए चेंज मत किया करो, क्योंकि मैं आपको बता दूं कि पकड़ जाएंगे आप, हंड्रेड परसेंट पकड़ जाएंगे, कहीं बच के आप जा नहीं सकते हैं, क्योंकि गूगल हमारा बैठा हुआ है। तो आप पकड़ जाएंगे, इसकी टेंशन आपको नहीं लेना है। ये हमारी आईपी की डिटेल है, ठीक है। आगे ऐसी ही वीडियोस हमारी मिलती रहेंगी। और हां, एक चीज है कि अगर आपको IP address सर्च करना है अपने कंप्यूटर में, फोन में, तो आप सर्च कर लीजिए व्हाट इज माई आईपी। क्या सर्च करेंगे? What is my IP. तो इस तरीके से जो है पूरी आईपी की डिटेल्स मिल गई आपको, पूरी IP address की डिटेल मिल गई। बाकी आप लोगों को कोई अगर सुझाव देना तो आप लोग कमेंट कर सकते हैं। हम आशा करते हैं कि आप लोगों को हमारी वीडियो पसंद आई होगी।